ब्रह्म मुहूर्त ध्यान उपरांत सत्संग, आत्मबोध श्लोक नंबर 22। अज्ञानात् मनसो उपाधि कर्तृत्वादीनि च आत्मनि कल्पयन्ते अम्बुगते चंद्रे चलनादि यथा अम्बसः। एक बहुत ही सुंदर भाव को लेकर के जो भी चंद्र से जुड़ा है, शशि, पिछले श्लोक की भांति अज्ञानता के कारण मन रूपी उपाधि, मन रूपी उपाधि, उसके कर्म जो हैं, मन के कर्म, उसकी क्रियाएं, विचार इत्यादि, जो कुछ भी मन के द्वारा संभव है, वो सारे के सारे एक ऐसी आवरण शक्ति का निर्माण करते हैं, ऐसी माया की शक्ति का निर्माण करते हैं, आत्मा दिखाई नहीं पड़ती, अपितु ऐसा प्रतीत होता है कि मैं, मैं उसी प्रकार हूं जैसे जल में अस्थिर पानी, जल हो, अस्थिर जल, उस पर चंद्र का प्रकाश पड़ रहा हो, चंद्र की छवि हो, तो वो भी छितराया हुआ सा दिखाई देगा। जिस प्रकार अस्थिर जल में चंद्र की छवि भी, the image of the moon, वो भी छितराई हुई दिखाई देगी, distorted with the turbulence on the water, surface of water. ठीक उसी प्रकार आत्मा अजन्मा निर्लिप्त शाश्वत सनातन, पर फिर भी उस पर आरोपित है। क्या आरोपित है? मन जैसे उपकरणों के आवरण। इसे मनोमय कोश का भी उल्लेख माना जा सकता है, प्राणमय कोश का भी माना जा सकता है। मन के आक्षेप, जो कि मन प्रतिपल कुछ ना कुछ करता चला जा रहा है, भले वो सतही मन हो, अर्ध चेतन के स्वरूप में हो, उसके द्वारा खड़ी की गई अस्थिरताएं अस्तित्व के जल की सतह पर इतने घमासान उत्पन्न करती हैं कि कोई भी छवि उसमें छितराई प्रतीत होती है। बिल्कुल वैसे ही जैसे जल पर चंद्र की छवि। आत्मा अन्यथा चंद्र की भांति आकाश में, आत्मा अन्यथा, उदाहरण है, चंद्र की भांति आकाश में स्थिर है, शाश्वत है, सनातन है, शांत है, निर्लिप्त है। चंद्र कुछ नहीं कर रहा, पर जल पर उसकी छवि जल पर उत्पन्न होने वाले तरंगों के कारण अस्थिर है। इसीलिए श्लोक में उन्होंने कहा, अज्ञानात मानसो उपाधि। उपाधि शब्द याद है, आत्मबोध आरंभ किया था तो उपाधियों का अर्थात आरोपण जितने भी हैं, all those things that are superimposed, उनकी बात आई थी। तो मन रूपी उपाधि के कर्म, उसका कार्य क्षेत्र, उसकी गतिविधियां, एक्टिविटीज, वो आत्मा पर उसी प्रकार से ही जैसे जल के प्रतिबिंब पर अस्थिर तरंगे उसे अस्थिर चंद्र की छवि को टूटा, छितराया, बिखराया हुआ सा दिखाती हैं। ठीक वैसे ही आत्मा का अस्तित्व स्थिर होते हुए भी, शाश्वत सनातन होते हुए भी अपनी प्रतीति न दे करके मनुष्य ये समझता है मैं तो यही हूं, आधा अधूरा औना पौना छितराया हो सा। ये भाव इस श्लोक के माध्यम से पुनः आत्मबोध के मूल मर्म की प्रतिष्ठा करते हुए आगे बढ़ रहा है। एक ही भाव है, बदला नहीं है, न किसी भी श्लोक में वो बदलने वाला है। आत्म बोध, उस आत्मबोध के अंतर्गत आत्मा के उस स्वरूप को प्रतिष्ठित किया है जो निर्वाण षटकम में उन्होंने नेति नेति के सिद्धांत से स्थापित किया। Not this, not this, not even this. वो क्या है? शिवोहम चिदानंद रूपो शिवोहम शिवोहम, आत्मा शिवोहम है। भाव यही आता है। सिद्ध ने तो अनुभव किया था, आदिगुरु शंकराचार्य जी ने, हम तो नहीं कर रहे, कर नहीं रहे।
पर नचिकेता वाला उल्लेख बुद्धि को बार बार स्मरण कराने से, बुद्धि को बार बार संस्कारित करते रहने से बुद्धि की प्राथमिकताओं में परिवर्तन आते हैं। और फिर एक समय वो भी आता है जब जीव जुट करके अब इस साक्षात्कार के लिए आगे बढ़ जाता है। जिन लोगों ने भी, मैंने नहीं, मैं अपनी बात नहीं कर रहा, जिन लोगों ने भी अपना पूरा जीवन बिना किसी शिकायत के, बिना किसी शिकायत के पूरी तरह आत्म साक्षात्कार को दे दिया, सैकड़ों अभाव अपने ऊपर ले लिए, पर बिना शिकायत के वो करते गए, वो कौन है? वो वो हैं जिनकी जन्मों से तैयारी आई, जो इस प्रकार के ज्ञान से बुद्धि को संस्कारित करते चले। एक समय ऐसा आया कि बुद्धि ने सर्वोपरि प्राथमिकता उस साक्षात्कार को बना लिया। अब उसे कोई चीज जो जीवन में है या उसके पास नहीं है, अभाव, हैव्स एंड हैव नॉट्स, उनसे ऊपर चले गए। अब वो केवल उसी में है। वो सारी सीमाएं योग भ्रष्ट हो जाने की पार कर चुके। इसीलिए इतने सारे श्लोकों में एक ही भाव को बार-बार दोहराया गया है। नित्य प्रति का शरीर का स्नान मन बुद्धि के स्नान से कम महत्वपूर्ण माना गया है। <clears throat> शरीर का स्नान आवश्यक है, पर मन बुद्धि का स्नान उससे कहीं आवश्यक माना गया है। और ये मन बुद्धि गहरे अंतःकरण का स्नान है। आज के लिए इतना ही। ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है।